इसी साल हो जाएगी शादी पक्की, आजमाएं ये टोटके। कभी कभी खूबसूरती, एजुकेशन और अच्छी जॉब के बाद भी कई लोग शादी में परेशानी का सामना करते हैं। यहाँ तक कि उनकी कुंडली में भी इस तरह का कोई दोष नहीं होता, बावजूद इसके शादी में अड़चन आ जाती है। इतने लड़के या लड़कियां देखकर भी बात नहीं बनती। बात बनती भी है तो किसी छोटी मोटी बात पर सगाई टूट जाती है। यदि आप सभी उपाय करके थक चुके हैं और चाहते हैं कि इस साल आपकी शादी पक्की हो जाए तो आपको बताते हैं इसके अचूक टोटके। यदि आप सभी उपाय करके थक चुके हैं और चाहते हैं कि इस साल आपकी शादी पक्की हो जाए तो आपको बताते हैं इसके अचूक टोटके। विवाह योग्य युवक युवती जिस पलंग पर सोते हों उसके नीचे लोहे की वस्तुएं या कबाड़ नहीं रखना चाहिए। इससे विवाह में बाधाएं आती हैं। हर गुरुवार और पूर्णिमा पर वट वृक्ष की 108 परिक्रमा करें। गुरुवार को वट वृक्ष, पीपल, केले के वृक्ष पर जल अर्पित करें। जिन लोगों को शीघ्र विवाह की कामना हो उन्हें हर गुरुवार गाय को दो आटे के पेड़े पर थोड़ी सी हल्दी लगाकर खिलाना चाहिए। साथ ही थोड़ा सा गुड़ और चने की दाल गाय को खिलाएं। अगर।